अगर आप इस चैनल में नहीं हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें आज हम इस वीडियो में सैनिक स्कूल अमरभती नगर की रिक्रिट्मेंट देखेंगे हमारी जो रिक्रिट्मेंट की डिसक्शन होंगी यह फिजिकल एजुकिशन सब्जेक से रिलेटेड होंगी तो हम इसमें वो सारे डिटेल्स कवर करेंगे जो आपको हेल्प करेगा इस फॉर्म को भरने के लिए जैसा कि आप आप देख सकते हैंं काई केजने लिंक करेंगा आपको इसे यों पापन कर लेना है तैन यहां पर जितने भी वेकंसी हैं कूल लें जो जारी किया है वो सब आपको इसी पेयच पर मिलेंगी तो हमारा सब्जेक्ट है वह फिजिकल एकू infinite है यहां पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने physical training instructor कम matron की recruitment इन्होंने जारी किये है जिसमें एक post है और वो भी contractual basis पर है तो जो भी interested female candidates है वो इस form को भर सकते हैं अगर वो चाहते हैं कि उनको एक अच्छा खासा experience मेले वो as a contractual basis पर school में काम कर सकते हैं फिमेल्स के लिए vacancy है जो educational qualification यह मांग रहे हो है bachelor of physical education BPA of four years degree course या फिर अगर आपके पास three years का graduation है one year BPA course अगर अगर आपने किया है one year BPA diploma तब भी आप इसमें apply कर सकते हैं या फिर अगर आपने बी एससी किया in physical education या health education या फिर sports plus one year BPA diploma अगर आपके पास है तो आप इसमें apply कर सकते हैं for the post of physical training instructor come met wrong और क्या essential चीज़े हैं जो आपको ध्यान में रखनी है ability to speak in English and Hindi और Tamil fluently आपको English में तो अच्छा होना ही होना होगा और Hindi और Tamil में Hindi या फिर Tamil में अगर आप fluent है तो यह एक requirement है जो यह मांग रहे हैं अगर आपके पास achievements है इससे पहले कि sports में arts में music etc को curricular activities में तब भी आपको preference दिया जाएगा या फिर अगर आपके college time में आपके पास NCC का certificate है B या फिर C certificate तब भी यह आप इसमें भर सकते हैं यह उनका एक requirement है previous अगर आपका experience है आपको preference दिया जाएगा यह सारे requirements इन्होंने दिये है जो एज requirement है वह है 21 years 50 years का जो रेंज है अगर आप इस रेंज के बीच में कहीं fall हो रहे है 21 years to 50 years के बीच में तब आप इसमें form फिलब कर सकते हैं और आपको जो monthly salary दिया जाएगा वो होगा 20,000 पर मन्त तो यह थी requirement की सारी चीजें अगर आप physical training instructor का matron female post female post के लिए बनना जाते हैं वो भी contractual basis पर तो आपके पास यह सारी qualifications यह सारे requirements और आपका age group इतना होना चाहिए तब आप इस form को भर भाएंगे तो हमने इस recruitment से इस recruitment से related सारे details डिसकस कर लिया है फिर भी अगर आपको इस related कोई bit out हो आप comment box से पूछ सकते हैं I hope आपको वीडियो पसंद आया अगर इस वीडियो पसंद आया तो please वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को ज़रू सब्साइब कर लें क्योंकि हम regular updates देते रहते हैं physical educations are related so thank you so much for watching prepare well and all the best